Hello friend, welcome to the channel Pharmacy Dictionary. आप देख रहे हैं हमारा मेडिसिन रिव्यू एक्सक्लूसिव सीरीज। इस सीरीज में हम बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट ड्रग के काम करने के तरीके के बारे में। जब कभी भी आप कोई स्पेसिफिक ड्रग या मेडिसिन के बारे में जानना चाहते हैं कि वही वो काम कैसे करता है, उसके एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट कैसे हैं, क्या क्या हैं और क्या क्या खास बात उस तक से हो सकती है, तो आप आज के डेट में गूगल करते हो या फिर यूट्यूब सर्च करते हो। अगर आप यूट्यूब में सर्च करेंगे तो आपके पास कई सारे वीडियोस निकल करके आएंगे और आप उस वीडियोस को उनके थंबनेल को देख करके देखने की इच्छा रखते हो और जब आप उस वीडियो को क्लिक करते हो तो आपको वैसा कुछ दिखता नहीं जैसा थंबनेल में दिखा हुआ होता है। तो एक तो आपका क्लिक बेट हो गया, दूसरा वो जानकारी भी आपको सुपरफिशियली मिलती है जैसा आप चाहते थे, जिस ऑथेंटिसिटी के साथ चाहते थे वैसा लगभग लगभग सभी चैनल में नहीं मिलता। हाँ, ऐसे व्यक्ति जो रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हैं या रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर हैं उनसे आपको जरूर अच्छी जानकारी मिल जाएगी। ऐसे चैनल भी ऑलरेडी अवेलेबल हैं यूट्यूब पे। तो बात इस बात की है कि आप असल में जो जानकारी लेना चाहते हैं वो उसी सोर्स से लें जो उसके लिए ऑथोराइज्ड है। मैं एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हूं, प्रोफेशनल फार्माकोलॉजिस्ट हूं, 11 साल का टीचिंग एक्सपीरियंस है, ऑफलाइन और ऑनलाइन मैं कॉलेज के बच्चों को फार्माकोलॉजी पढ़ाता हूं। तो आज की सीरीज में हम बात करेंगे एक ऐसे ड्रग का जिसकी जो कैटेगरी है वह है antibiotic. Antibiotic क्या होता है यह भी समझ लेना पड़ेगा आपको। Antibiotic एक ऐसा ड्रग होता है जो कि किसी भी व्यक्ति के बॉडी में ग्रो कर रहे बैक्टीरिया को या तो किल कर देता है पूरी तरह से या तो उनकी ग्रोथ को सप्रेस कर देता है। इसके इसी एक्टिविटी की वो किल करेगा कि ग्रोथ को सप्रेस करेगा, इसको इस तरीके से क्लासिफाई करते हैं बैक्टीरियोस्टैटिक और बैक्टीरिसाइडल। अगर कोई antibiotic ग्रोथ को बस स्टॉप करता है, पूरी तरह से किल नहीं करता, तो इसे हम बैक्टीरियोस्टैटिक कहते हैं। और अगर कोई antibiotic बैक्टीरिया को पूरी तरह से किल कर देता है तो उसे हम कहते हैं बैक्टीरिसाइडल। ये तो उसके किल करने या ग्रोथ को इनहिबिट करने के हिसाब से क्लासिफिकेशन है। वैसे कई अलग-अलग तरीके के क्लासिफिकेशन हैं जिसके थ्रू हम आपके antibiotic को क्लासिफाई कर सकते हैं। एक और काम का क्लासिफिकेशन बताता हूं। एक क्लासिफिकेशन का टाइप यह है कि स्पेक्ट्रम के हिसाब से, यानी कि कौन सा antibiotic कितने तरह के बैक्टीरिया को खत्म कर पाएगा। अगर क-, एक antibiotic कई अलग-अलग तरीके के बैक्टीरिया को या उससे होने वाले इंफेक्शन को खत्म कर पाएगा तो उसे हम कहते हैं ब्रॉड स्पेक्ट्रम antibiotic. ब्रॉड मतलब चौड़ा, स्पेक्ट्रम मतलब उसका जो कर-, कह सकते हो कि फोकस है, कवरिंग एरिया है। और अगर कोई antibiotic केवल कुछ ही तरह के बैक्टीरिया के ग्रोथ या उनके फर्दर प्रोग्रेशन को रोक सकता है तो इसे हम नैरो स्पेक्ट्रम antibiotic कहते हैं। आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे प्रोडक्ट का जो कि आपके बच्चों के लिए या बच्चों में होने वाले इंफेक्शन को कंट्रोल करने के लिए यूज करते हैं। इसको समझाने के लिए मैं आपको एकदम जनरल सा एग्जांपल भी दूंगा ताकि आप इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन को बड़ी आसानी से समझ जाए। मेरे हाथ में एक ड्राई पाउडर का सिरप है। अब आप ये सोच रहे हो कि ड्राई पाउडर भी बोल रहे हो आप, सिरप भी बोल रहे हो, तो ये कैसे पॉसिबल है?
सिरप का मतलब होता है सरल भाषा में चाशनी, यही ना। आप सिरप देखते हो तो शीशी में रहता है सॉल्यूशन, उसको आप शेक करते हो अच्छे से चम्मच से या फिर मेजरिंग कप से आप पिला देते हो, वह सिरप है। और सिरप कभी ड्राई तो देखा नहीं है, आप सिरप हमसे लिक्विड के फॉर्म में देखते हो। फिर मैंने ये क्यों बोला कि ये जो प्रोडक्ट मेरे हाथ में आज है वो ड्राई सिरप है। तो यहाँ पे आप नाम भी सुन लीजिए, इस प्रोडक्ट का ब्रांड नेम क्या है, ये है Gudcef dry powder. Dry powder मतलब यहाँ पे जो अब आप पैकेट में खोलोगे, जिस समय आप परचेस करोगे उस समय आपको यहाँ पे antibiotic का एक बॉटल पाउडर के साथ मिलेगा, यानी कि antibiotic अभी पाउडर के फॉर्म में होगा। उस पाउडर के बॉटल को आपको अच्छे से शेक करना है ड्राई के फॉर्म में, ताकि जो लम्स हैं पाउडर के वो टूट सकें। इसके बाद इसी पैकेट में आपको एक छोटा सा वाटर फॉर इंजेक्शन मिलेगा, यानी कि कह सकते हो कि पानी की बोतल जैसी मिलेगी आपको। ये कोई नॉर्मल साधारण पानी नहीं है कि घर से आपने नल निकाला और भर दिया। ये है water for injection 100% sterilised water, इसमें कोई माइक्रोऑर्गेनिज्म प्रेजेंट नहीं होंगे। तो अब आपको क्या करना है, आपको दिए गए क्वांटिटी के अनुसार इस पानी को इस सिरप के पाउडर पे डालना है, जो कि अभी ड्राई पाउडर के फॉर्म में होगा। इसके बाद उसको अच्छे से शेक करना है। शेक करने के बाद वो जो पाउडर था वो इसमें जब लिक्विड जाएगा, वाटर जाएगा, तो अब वो सॉल्यूशन के फॉर्म में बदल जाएगा। तो अब आप उसे सिरप बोल सकते हो। तो ये हो गया आपका ड्राई सिरप, जो कि अल्टीमेटली रिकॉन्स्टिट्यूट किया गया, दोबारा इसे बनाया गया। इसे मैंने आपको बताया कि इसका जो ब्रांड नेम है वो है Gudcef, और इसे बनाने वाली जो कंपनी है वह है मैनकाइंड। ये Gudcef तो ब्रांड नेम हो गया, आखिर इसके अंदर ऐसा क्या है, ये कौन सा ड्रग है जिसकी वजह से ये अपना एक्शन दे पाता है। इसका जो मेन कॉन्स्टिट्यूएंट है वह है आपका Cefpodoxime Proxetil oral suspension Indian pharmacopoeia के गाइडलाइन के अकॉर्डिंगली। हर बार आप दवाइयों में, चाहे वो टैबलेट हो, कैप्सूल हो, सिरप हो, ऑइंटमेंट हो या कोई भी फॉर्म क्यों ना हो, उस पर ड्रग के आगे लिखा हुआ देखते हो आईपी, बीपी, यूएसपी, तो आपको दिमाग में आता होगा कि ये आईपी, बीपी, यूएसपी ऐसे एब्रीविएशन शॉर्ट फॉर्म होते क्या हैं। ये है एक्चुअल में फार्माकोलॉजिया का एब्रीवेटेड वर्जन, यानी कि शॉर्ट फॉर्म। जैसे इसी पे लिखा हुआ है आईपी, इसका मतलब होता है Indian pharmacopoeia. P stand for pharmacopoeia and I stand for Indian, यानी कि ये जो दवाई बनाई गई होगी किसी भी कंपनी के द्वारा, वहां पे बनाने के समय में पूरे इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा जो दिया गया प्रोटोकॉल है, स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर है, उसको फॉलो करके बनाया गया होगा। स्टैंडर्ड जो भी मेंटेन किए गए होंगे हमारे ड्रग के कंट्री के द्वारा, उसको फॉलो किए गए होंगे। वैसे ही यूएसपी यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपिया, वैसे ही बीपी ब्रिटिश फार्माकोपिया होता है, वहां के गाइडलाइन को फॉलो करते हैं। अब यहाँ पे जो एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट है आपका सेफपोडॉक्सिम, इसका कंसंट्रेशन कितना है वो आपको मैं बता दूं, फिर उसके यूज के बारे में हम बात करेंगे। यहाँ पे जो ईच फाइव एम एल है जो रिकॉन्स्टिट्यूट किया जाएगा उसके बाद, यानी कि पांच एम एल डोज नहीं है, प्रति पांच एम एल के पीछे आपको मिलेगा सेफपोडॉक्सिम का, वह है आपका फिफ्टी एम जी। अब बाकी एक्सिपिएंट्स मिलेंगे इसमें। तो ये दवाई किस काम आती है? ये दवाई बच्चों के लिए है अगर उनमें ear infection, nose infection, mouth infection, throat infection, lung infection, GI infection, urinary infection, जैसे इसको हम लोग बोल सकते हैं यूटीआई, इस तरह के इन्फेक्शन, ये केवल एग्जाम्पल मात्र हैं।
इस तरह के इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए, मैनेज करने के लिए इस ड्रग का हम यूज करते हैं। ये जो आपका ड्रग का कॉन्स्टिट्यूएंट है Cefpodoxime Proxetil, ये कौन सी कैटेगरी को बिलोंग करता है? मानता हूं कि ये antibiotic है, बट antibiotic के अंदर भी बहुत सारे क्लासिफिकेशन होते हैं। उसके अंदर ये आता है सेल वॉल सिंथेसिस इनहिबिटर का। अब यही लाइन आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। सेल वॉल सिंथेसिस इनहिबिटर मतलब क्या होता है? ऐसे ड्रग जो कि बैक्टीरिया के सेल वॉल के सिंथेसिस को इनहिबिट करते होंगे। अब सेल वॉल के सिंथेसिस को इनहिबिट करके भैया ये क्या काम करेगा? तो सबसे पहले समझ लो सेल वॉल का क्या महत्वपूर्ण योगदान होता है और सेल वॉल काम कैसे करता है। आपको समझाने के लिए मैंने अपने पॉकेट में कुछ एग्जाम्पल रखे हुए हैं जिसे मैंने पहले भी यूज किया है और ये आसानी से आपके घर में मिल भी जाएगा। तो देखिए, मेरे हाथ में एक अनार है और दूसरे हाथ में एक चाकू है। इसको समझाने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये किस बात को रिप्रेजेंट कर रहा है और चाकू किस बात को रिप्रेजेंट कर रहा है और इससे हम अपने कॉन्सेप्ट को कैसे ठीक कर सकते हैं। ये जो हमारा ड्रग था वो किस कैटेगरी का था? सेल वॉल सिंथेसिस इनहिबिटर को, यानी कि बैक्टीरिया के सेल वॉल के सिंथेसिस को रोक करके अपना काम करेगा। तो पहले समझो कि सेल वॉल का काम क्या होता है। सेल वॉल यानी कि सेल की दीवार। दीवार, जैसा मैं हर बार वीडियो में कहता हूं, आप जिस कमरे में बैठे हो, खड़े हो, सुन रहे हो मेरे वीडियोस को, ऑडियोस को सुन रहे हो, उसके चारों तरफ तो दीवार होगी, लेफ्ट राइट, ऊपर छत का सीलिंग होगा, नीचे आपका फर्श होगा, उसको भी थोड़ी देर दीवार ही कंसिडर करिए। तो अगर यहाँ पे अचानक से बारिश होने लगेगी तो आपको आपके छत बचाएंगे, अगर साइड से हवा चलने लगेगी तो आपको दीवार बचाएगा, और डेफिनेटली आपके फर्श तो आपको नीचे जाने से बचा रहे हैं। तो अगर ये सब सिचुएशन में आपके दीवारें आपको बचा रही हैं, जो कि आप उसके अंदर बैठे हो, खड़े हो, तो इमेजिन करिए कि ऐसे चुटकी बजाए तो सिर्फ आपका फर्श रहे, ऊपर का जो छत चला जाए, अगल बगल की दीवारें चली जाएं, तो फिर आप इसको कैसे मैनेज करोगे? अब आपको धूप से कौन बचाएगा, आपको आंधी तूफान से कौन बचाएगा, आपको बारिश से कौन बचाएगा, और आप बीमार पड़ोगे। यही बात सच है ना? बिल्कुल सही बात है। वैसे ही हमारे शरीर में जब बैक्टीरिया अंदर आता है तो बैक्टीरिया को फिजिकल, केमिकल इंजरी से बचाने का काम करता है उसका सेल वॉल। और जब तक बैक्टीरिया का सेल वॉल है, बैक्टीरिया बचा रहेगा और आपको प्रॉब्लम होती रहेगी। इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें ऐसे ड्रग को लेना पड़ेगा जो कई अलग-अलग मैकेनिज्म में से एक यानी कि सेल वॉल के सिंथेसिस को रोकेगा। अब यहां पे समझो कि मैं क्या समझाना चाह रहा हूं। मेरे हाथ में अनार है, इसके पहले मैंने ऑरेंज का भी एग्जाम्पल लिया था या अखरोट का एग्जाम्पल आप ले सकते हो। ये जो अनार है इसके बाहर के छिलके को जरा ध्यान से देखिए। जब तक ये अनार के ऊपर ये छिलका रखा है तो इसे आप कितने भी गंदे हाथों से, अगर आपके हाथ में कीचड़ है, अगर आपके हाथ में कलर है, तो भी इसको आप पकड़ोगे तो अंदर के जो दाने हैं अनार के वो खराब नहीं होंगे, क्योंकि उस दाने तक आपके हाथ में प्रेजेंट जो भी गंदगी है वो तो मूव कर नहीं रहा। तो आपके हाथ और उस अनार के दाने के बीच में कौन आ रहा है? ये आपका छिलका। तो हम लोग ये बोल सकते हैं कि अनार जो मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूं ये बैक्टीरिया है, अनार का जो छिलका है वो बैक्टीरिया का सेल वॉल है, अनार के अंदर जो दाने हैं वो उसके ऑर्गेनल्स हैं। तो अब इस तरीके से ये जो अनार का छिलका यानी कि सेल वॉल है बैक्टीरिया का, वो बैक्टीरिया को बचा रहा है। और आप नहीं चाहते कि बैक्टीरिया रहे, इसलिए जरूरी है कि इस सेल वॉल को खत्म करें। फिर आप क्या करते हो, आप भी इस तरह के antibiotic लेते हो। तो अब मेरे हाथ में जो चाकू है ना, वो antibiotic का काम कर रही है। अब यहाँ पे तो आपको कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला सेल को कि बचा के रख रहा है, लेकिन जैसे ही antibiotic आप दोगे, ये antibiotic इस बैक्टीरिया के सेल वॉल के सिंथेसिस को रोकेगा। हालांकि मैं जो बन चुका है उसको वापस से तो पास में लेके नहीं जा सकता, तो समझाने के लिए मैं इसको अफेक्ट करा रहा हूं। तो इस तरीके से जब आप अपने चाकू से इसको रप्चर करोगे तो सेल वॉल जो आपका है, यानी कि इस अनार का जो छिलका है वो बड़ी आसानी से टूट जाएगा। और अनार का जो छिलका जब टूट जाएगा तो अब अंदर के जो दाने हैं इसे आप जैसा चाहो वैसा कर सकते हो। देखो इस तरीके से अगर मैं अनार के दाने को यहां से निकाल दूं तो अब ये पूरा दाना ओपन हो गया। अब इसके बाद आप अपने गंदे हाथों से इसको टच करेंगे तो अंदर का वो जो पार्ट है वो कंटामिनेट हो जाएगा। तो उस इस तरीके से, जिस तरीके से अभी आपको समझाया, हमारे antibiotic, खास करके ऐसे antibiotic जो सेल वॉल के सिंथेसिस को इनहिबिट करने का काम करते हैं, वो काम करते हैं। तो ये एक छोटा सा डेमो था, आपको समझाने के लिए मैंने इसे यूज किया। अब आगे की बात हम इसमें कर लेते हैं। तो मैंने यहां पे तो आपको बताया कि ये जो ड्राई पाउडर है इसे आपको रिकॉन्स्टिट्यूट करना पड़ेगा, यानी कि दिए गए वाटर फॉर इंजेक्शन को इसमें डिसॉल्व करना पड़ेगा और शेक करना पड़ेगा, फिर आपको यूज करना पड़ेगा। एक बात का विशेष ध्यान रखें, जब आपने इसको प्रिपेयर कर लिया, रिकॉन्स्टिट्यूट कर लिया, तो इसके एक हफ्ते के अंदर ही आपको इसको यूज करना है। ऐसा नहीं कि मैंने को तीन लगानी थी दवाई, मैंने तीन इंजेक्शन लगवा ली, बचा हुआ है उसको मैं कभी बाद में देखूंगा, इसका एक्सपायरी तो है। हाँ, एक्सपायरी तो हो सकता है, बट एक्सपायरी इसका पैकेट के इंटैक्ट रहने के तक का है। जब इसे आप रिकॉन्स्टिट्यूट कर देते हो तो इसका एक्सपायरी केवल और केवल सात दिन तक रह जाती है। वो हर दवाइयों के अलग अलग होता है, इस पर लिखा भी होता है, जो सब कुछ आपको यहाँ पे मिलेगा, सारा सारा इंफॉर्मेशन आपको मिलेगा, डोज आपको मिलेगा, discard the remaining sterile water, अगर रिमेनिंग वाटर बच गया उसको भी डिस्कार्ड कर दीजिए। After constituted the syrup you have to use this within the seven days, उसके बाद आपको फेंक देना है। तो ये रहा छोटा सा लेकिन important information regarding Gudcef dry powder syrup बोल सकते हो या सिरप बोल सकते हो या सस्पेंशन बोल सकते हो, जैसा आपको सही लगे, लेकिन इसका यूज आपको अपनी मर्जी से नहीं करना। ये शेड्यूल कैटेगरी का ड्रग है। Antibiotic जितने हेल्पफुल लगते हैं आपको हैं, बट उसके साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं अगर गलत तरीके से आपने यूज किया, अगर इनका ओवरडोज यूज किया तो ये आपकी बॉडी में दूसरे तरह के इन्फेक्शन को भी कॉज कर सकते हैं। यस, you are right, आपने सही सुना, ये इन्फेक्शन को ठीक करने वाले ड्रग हैं, बट इनका अगर रेजिमेन गलत हुआ, ओवरडोज हुआ, सेल्फ मेडिकेशन हुआ, तो खुद से ये इन्फेक्शन कॉज कर सकते हैं और उस इन्फेक्शन को बोलते हैं सुपर इन्फेक्शन। खैर, इसके बारे में आप जानकारी अगर और चाहते हैं तो हमारे इसी चैनल पर सर्च कर सकते हैं what is super infection. Thank you, take care.